ये परिंदा खेत का मजदूर नहीं पर लौट के अपने घर रात को जाता है। 16 साल का राजकुमार दुनिया के राजकुमारों जैसा नहीं, इसके ठाठ संसार के राजकुमारों से जुदा हैं। उसे अल-सुबह 4 बजे बिस्तर छोड़ना होता है और फिर रात के 11 बजे सुकून का दीदार मयस्सर होता है। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस पर पढ़िए 16 साल के राजकुमार की कहानी। राजकुमार 7वीं पास करके बिहार के सहरसा जिले से दिल्ली आया। इसके पहले अपने गांव में उसने शहर दिल्ली को सिर्फ टीवी में ही देखा था। घूमने का अरमान लिए गांव के भैया के साथ महानगर आया। चूंकि ये राजकुमार दुनिया से जुदा है, इसे अपने घूमने के खर्च का इंतजाम खुद ही करना था, जिसके लिए वह गांव के भैया के जूस के ठेले पर मदद कराने लगा। चार पैसे मिल जाते, लेकिन उनसे दो वक्त की रोटी का ही इंतजाम हो जाए तो बहुत है। घूमने भर के पैसे नहीं थे। राजकुमार आया तो शहर घूमने के लिए, लेकिन 6 महीने बीत गए और कहीं भी नहीं घूमा। वक्त ही नहीं था। गांव में कितनी भी बदहाली हो, दो वक्त ही रोटी तो मिल जाती थी, लेकिन इतने चमकीले शहर में, जहां की सड़कों पर लंबी-लंबी गाड़ियां दौड़ती हैं, जहां की इमारतें इतनी ऊंची कि सिर उठाकर देखने में गर्दन टेढ़ी हो जाए, वहां सिर्फ दो वक्त की रोटी का इंतजाम इतना मुश्किल होगा, राजकुमार ने कब सोचा था। घूमने की आस जाती रही और शहर में जिंदा रहना ही उसका मकसद हो गया। 6 महीने बीत गए और इतने समय में वो जूस का ठेला संभालने में माहिर हो गया। सुबह के 6 से रात के 9 बजे तक ठेले पर खड़े रहने वाला राजकुमार अब भैया की तरह फल छीलने, काटने से लेकर जूस बनाने तक सारे काम फुर्ती से करता है। जूस पैक करते हुए उसकी उंगलियां सहजता से ऐसे घूमती हैं जैसे बच्चा खिलौने में चाबी भरता है। नोएडा के फिल्म सिटी में जूस के ठेले पर मजदूरी कर रहे राजकुमार को 16 घंटे काम की एवज में रोजाना एक सौ पचास रुपये पगार मिलती है, जिसमें से वो किसी दिन 50 से एक सौ रुपये के बीच खर्च करता है और महीने के आखिर तक तीन से चार हजार रुपये जोड़ लेता है। इस हाड़ तोड़ मेहनत वाली जिंदगी के बीच अगर सुकून का कोई दिन है तो रविवार, जिस दिन दफ्तर बंद होते हैं, फिल्म सिटी खाली तो जूस का ठेला भी उस दिन छुट्टी मना लेता है। ठेले की छुट्टी होती है तो राजकुमार को भी छुट्टी मिल जाती है। छुट्टी वाले दिन की दिनचर्या बताते हुए उसके गालों पर नन्हे नन्हे कटोरे बन जाते हैं, आंखें चमकने लगती हैं। कहता है, सोया रहता हूँ, घूमता फिरता हूँ। पसंदीदा खाना पूछने पर खामोश हो जाता है। बस इतना ही कहता है, रोटी सब्जी और चाय बिस्किट खा लेता हूँ। उसने इन छह महीनों में एक आध बार अपने लिए नोएडा सेक्टर चार की सब्जी मार्केट के करीब से ही कुछ सस्ते कपड़े खरीदे होंगे। नोएडा के सेक्टर चार में रह रहा राजकुमार छह महीने पहले दिल्ली आया था और फिर घर नहीं जा पाया। अब यही उसका घर है, वही घर जो ठेले वाले भैया का है। सुबह चार बजे भैया, ठेले का मालिक, मंडी के लिए निकलता है और तभी घर में खाना पकाने वाला आता है। उसी वक्त से राजकुमार का दिन शुरू होता है। वो जूस की दुकान का सामान समेटना शुरू करता है, तब तक घर में खाना पक चुका होता है। छह से पहले भैया मंडी से फल लेकर लौटता है और फिर दोनों खाना खाकर सेक्टर सोलह में ठेला लगाने के लिए निकलते हैं।
दोपहर का खाना ठेले के सामने आने वाली खाने की गाड़ी, जिसे वो होटल कहता, से पचास रुपए में खरीदते हैं। थाली के पैसे मालिक देता है। राजकुमार का सगा भाई दिल्ली के गांधीनगर मार्केट में माल ढोने वाला ठेला खींचता है। राजकुमार को गांव की बहुत याद आती है। उसे उम्मीद है, दिवाली पर वो जरूर घर जाएगा। दिल्ली में वो सिर्फ एक बार घूमने निकला था और वो घूमना भी कैसा। मेट्रो में बैठकर नोएडा से शास्त्री पार्क गया, जहां उसका सगा भाई रहता है। बाकी उसे कुछ पता नहीं, बस लाल किले का नाम सुना है। हालांकि मेट्रो देखकर उसकी आंखें चौड़ी हो गई थीं। इतनी सुंदर ट्रेन उसने पहले कभी नहीं देखी। बिहार से जो ट्रेन उसे दिल्ली लेकर आई थी, वो तो बहुत बदसूरत सी थी, पान की पीकों और गंदगी से भरी। मेट्रो तो चमकती रहती है। उसे इस बात का भी आश्चर्य है कि यहाँ शहर के अंदर ट्रेन चलती है। उसे लगता था कि ट्रेन तो एक शहर से दूर दूसरे शहर जाने के लिए होती है। मेट्रो जरूर चमक रही है, लेकिन राजकुमार की जिंदगी नहीं और न उसका जूस वाला ठेला। पुराने जंग खाए ठेले की नीति उस ट्रेन की तरह ही है जो उसे बिहार से दिल्ली लेकर आई। उसके पिता बिहार में खेती करते हैं। मां घर का चूल्हा चौका करती है। भैया भाभी का एक बेटा है, उसे दिन में मां पालती हैं। भाभी अपने ससुर के साथ खेत में काम करने जाती हैं। भाई हर महीने आठ से नौ हजार रुपए घर भेजता है, वो भी अपने तीन से चार हजार उसे ही दे देता है। वो सारे पैसे वो बैंक में जमा करता, जिन्हें मां बिहार के एटीएम से निकालती है। राजकुमार को लगता है ये बस कुछ ही दिनों की बात है। एक दिन वो घर लौटेगा और फिर से पढ़ाई करेगा, आठवीं में दाखिला लेगा, पढ़ाई करके दफ्तर में नौकरी करेगा, नहीं तो बिहार में ही बच्चों के कपड़ों की दुकान खोलेगा। उसे लगता है कपड़े की दुकान में कमाई अच्छी होती है।